दोस्तों कुछ टाइम पहले मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाया था कैसे आप घर बैठे एकदम फ्री में HDFC bank का क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप बाद में उस वीडियो को ज़रूर देखना। लेकिन फिलहाल मेरे पास जो है मेरे एड्रेस पर हमारा क्रेडिट कार्ड आ चुका है। इसको आने में 10 से 12 दिन लग गया था। अब हमें ना इस कार्ड को मैनेज करना है, इसके अलावा इसकी लिमिट कम ज़्यादा कैसे करनी है और क्रेडिट कार्ड का पिन कैसे जनरेट करना है, सारे जितने भी आपके डाउट्स हैं ना इस वीडियो में आपके क्लियर होंगे। चाहे आपका बैंक खाता HDFC bank में हो, चाहे आपका HDFC bank में अकाउंट ना हो, तो भी आप आसानी से इसका यूज़ कर पाएंगे। क्योंकि स्पेशली HDFC bank की तरफ से ना मोबाइल एप्लिकेशन आता है क्रेडिट कार्ड के लिए, और कैसे इसको मैनेज किया जाता है वीडियो को ध्यान से और पूरा देखना, तभी आप सीख पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल humsafar tech. तो चलिए सीखते हैं। आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। अब आप सर्च करेंगे HDFC my card और यहाँ पर जो पहली website है my cards dot H D F C dot com, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, website आपके सामने खुलकर आ जाएगी। दोस्तों एक बेसिकली एक website है, बट हमें इस website का यूज़ ना करके application का यूज़ करना है। तो इसके लिए आपको सबसे ऊपर टॉप पर थ्री डॉट नज़र आएंगे और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा इंस्टॉल app. जैसे आप इंस्टॉल app के ऊपर क्लिक करेंगे, दोबारा से आपको इंस्टॉल app के ऊपर क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल फ़ोन पर माई HDFC का जो कार्ड application है वो इजीली डाउनलोड हो जाएगा। तो मैंने जैसे यहाँ पर माई कार्ड सर्च किया और यहाँ पर हमारे पास application इंस्टॉल होकर आ चुका है। हम सिंपली इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर हम जो है अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे जो भी हमारा क्रेडिट कार्ड के साथ में लिंक है, और उसके बाद गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देंगे। आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करेंगे और सबमिट कर देंगे। हमने अपने क्रेडिट कार्ड से यहाँ पर लॉगिन कर लिया है। अब जो भी आप क्रेडिट कार्ड यूज कर रहे हैं वो कौन सा है, जैसे कि हमारा मनी बैक है HDFC bank का, वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। इसके अलावा जो भी आप ट्रांजेक्शन करते हैं वो आपको यहाँ पर ट्रांजेक्शन में जाना है। यहाँ पर अनबिल्ड है जिसका भी बिल नहीं हुआ है, और यहाँ पर अनसेटल्ड भी है। तो फिलहाल मैंने बहुत टाइम से अपने क्रेडिट कार्ड में कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं करी है, इसलिए यहाँ पर ट्रांजैक्शन नहीं दिखा रही है। आपने की होगी तो आपको यहाँ पर इजीली दिख जाएगा। इसके अलावा अगर आप बैक आते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि लिंक्ड ईएमआई। अगर आपकी कोई ईएमआई चल रही है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ईएमआई दिख जाएगी। फिलहाल मैंने कोई भी ईएमआई यहाँ पर नहीं ले रखी है, इसलिए नहीं शो कर रहा है। इसके अलावा आपके क्रेडिट कार्ड पर कितने रिवॉर्ड्स पॉइंट हैं, आप क्लिक करेंगे रिवॉर्ड्स पॉइंट के ऊपर तो जितने भी रिवॉर्ड्स पॉइंट आपको नजर आएंगे यहाँ पर, इतने रिवॉर्ड्स पॉइंट आपने यहाँ पर अब तक अर्न किए हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो ऑप्शन मिलता है वो मिलता है कार्ड कंट्रोल का। अगर आप क्लिक करते हैं कार्ड कंट्रोल के ऊपर तो आप अपने क्रेडिट कार्ड को यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि आपको एटीएम से पैसे निकालने हैं, आप इसको ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ से चेंज करके लिमिट भी सेट कर सकते हैं। जैसे कि आप अगर एटीएम से कभी इमरजेंसी में पैसा निकालना चाहते हैं तो कितना पैसा आप निकालना चाहते हैं अपने हिसाब से लिमिट सेट कर लेंगे।
और यहाँ पर और भी बहुत सारे यहाँ पर फीचर आपको मिल जाते हैं कि ऑनलाइन आपको स्पेंड करना है शॉपिंग में, तो अगर आपको ऑन करेंगे तो आप ऑनलाइन शॉपिंग कर पाएंगे। अगर ये ऑफ रहेगा तो आप ऑनलाइन कोई भी शॉपिंग नहीं कर पाएंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा मर्चेंट में आप इसका यूज़ करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, अपने हिसाब से मैनेज करेंगे। इंटरनेशनल यूजर्स का मतलब होता है कि अगर आप इंडिया से बाहर जाते हैं तो आप इसको ऑन कर देंगे, अदरवाइज मेरे हिसाब से इसको ऑफ रखिएगा। इसके अलावा ऑनलाइन स्पेंड भी मैं इसको ऑन कर लेता हूं और लिमिट में सेट कर लेता हूं इसमें पाँच हज़ार रुपये की। आप अपने हिसाब से इसको सेट कर लेंगे। उसके बाद जो आपको सिंपली यहाँ पर अपडेट के ऊपर क्लिक करना है। अब आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर जो भी आपका HDFC bank के साथ में मोबाइल नंबर लिंक है बैंक में, आपको उस नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है और सबमिट कर देंगे, ठीक है। सबमिट करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। वेट जैसे आप करेंगे यहाँ पर आपकी रिक्वेस्ट ले ली जाएगी और यहाँ पर आपके जो भी कार्ड कंट्रोल है वो आपका मॉडिफाई हो चुका है, चेंज हो चुका है। हम डन कर देंगे। डन करने के बाद आपको यहाँ पर और भी बैक करेंगे आप तो यहाँ पर और भी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर आप ई statement को डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर जो है कौन सी मंथ की करनी है, जिस भी मंथ की आपको statement चाहिए आपको सिंपली मंथ को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जीमेल आईडी ऑटोमेटिकली जो भी लिंक है वो ऑटोमेटिकली आ जाएगी। उसके बाद आपको ईमेल statement के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ईमेल भेज दिया गया है आपकी रजिस्टर जीमेल आईडी पर और यहाँ पर आपको अपने कार्ड को फिलहाल ब्लॉक भी कर सकते हैं, स्मार्ट पे का यूज़ कर सकते हैं, कैलकुलेटर है। और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का पिन चेंज करना चाहते हैं तो चेंज पिन करेंगे और आप इस नंबर पर अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर से कॉल करेंगे इस नंबर पर, तो इजीली आप अपने क्रेडिट कार्ड का नया पिन भी बना सकते हैं और पुराने पिन को चेंज भी कर पाएंगे। दोस्तों कैसे आपको अपने HDFC credit card का पिन जनरेट करना है ऑनलाइन और इसके साथ साथ में कॉलिंग के थ्रू, दोनों प्रोसेस मैंने आपको बताया है। अगर आपको जाना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से mycards application का यूज करके अपने क्रेडिट कार्ड को कंट्रोल कर पाएंगे।